Hello students, good evening to all of you. आप सभी का the and civil junctions पर मैं आमिर सिद्दीकी हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। कैसे हैं दोस्त आप लोग? उम्मीद करता हूं कि अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की पढ़ाई लिखाई का कार्य बेहतरीन तरीके से चल रहा होगा। किसी तरीके की समस्या का सामना नहीं करना पड़ रहा होगा। आप सभी लोगों का रिवीजन का कार्य भी बेहतरीन तरीके से चल रहा होगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, आज सैटरडे है और सैटरडे को हम सभी लोग रिवीजन बैच में रिवीजन का कार्य बेहतरीन तरीके से करते हैं। आज के सेशन में हम सभी लोग रिवीजन बैच में कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक जो हमने लास्ट वीक बैच में पढ़ा है, जिसमें पहला टॉपिक है पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसाई, इसके बारे में हम सभी लोग प्रैक्टिस सेशन करेंगे और इससे संबंधित कौन से प्रश्न एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं, ऐसे प्रश्नों को हम सभी लोग देखेंगे और डिस्कस करेंगे इनके आंसर्स को। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग तैयार होंगे और पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसाई का बेहतरीन तरीके से रिवीजन का कार्य किए होंगे। साथ में हम सभी लोग देखेंगे एगारिकस के बारे में। एगारिकस आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है और उम्मीद करते हैं आप सभी लोग इसके माध्यम से अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। साथ में हम सभी लोग देखने वाले हैं नॉन कॉर्डेट में लास्ट वीक हम सभी लोगों ने अर्थवार्म की प्रैक्टिस की थी। एनिलिडा फाइलम क्लास में चल रहा है, जिसमें हम सभी लोग एनिलिडा को कंप्लीट कर चुके हैं, आर्थ्रोपोडा की ओर आगे बढ़े हैं। आर्थ्रोपोडा में जनरल कैरेक्टर्स हम लोगों ने देख लिया है। आर्थ्रोपोडा में कल हम सभी लोगों ने क्लासिफिकेशन को बेहतरीन तरीके से लर्न कर लिया है और उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों का क्लासिफिकेशन रेडी होगा। साथ में हम सभी लोग आज देखेंगे लीच के बारे में इंपॉर्टेंट प्रश्न जो हमारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। उम्मीद करते हैं आप सभी लोग तैयार होंगे और आज जिन लोगों ने एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा किया है वो सभी लोग इस क्लास के माध्यम से प्रैक्टिस करेंगे। और आज सैटरडे है और कल संडे है। आज सैटरडे को आप सभी लोग कम से कम दो क्लास नॉन कॉर्डेट की और दो क्लास जो है आप लोअर बॉटनी में एगारिकस या पक्सीनिया की जरूर से जरूर कंप्लीट करेंगे। साथ में आप सभी लोग कल संडे है और कल संडे की क्लास में हम सभी लोग 480 लाइंस के क्लास को कंटिन्यू कर रहे हैं। कल शाम को 7 बजे हम सभी लोग इस क्लास के माध्यम से कल हम सभी लोग 480 लाइंस की दूसरी क्लास करेंगे। 480 लाइंस जो हमने आपके लिए एक स्पेशल क्लास जो है एनालाइज किया है 480 लाइंस की। कल की क्लास जो पिन पॉइंट सीजन फोर के नाम से होगी, पिन पॉइंट सीजन फोर के नाम से होगी। इस क्लास में कल हम सभी लोग उपस्थित होंगे और ये क्लास कल शाम को सात बजे होगी। आप सभी लोग कल सात बजे इस क्लास में मिलेंगे, जो आपकी पिन पॉइंट सीजन फोर की दूसरी क्लास होगी। इसमें हम सभी लोग लाइंस के आधार पर, जैसे आपने पहली क्लास में देखा है, उसी के आधार पर कल दूसरी क्लास में आप सभी लोग बेहतरीन तरीके से समझेंगे और जानेंगे कॉन्सेप्ट को। आप सभी लोग रेडी रहेंगे इस क्लास के लिए और इस क्लास के माध्यम से हम सभी लोग कंटिन्यू करेंगे। PUCCINIA_AGARICUS_NEREIS और लीच के बारे में आप सभी लोग समझेंगे। आप में से जो लोग किसी कारणवश अभी तक एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा नहीं कर पाए हैं, TGT, PGT, LT, GIC के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, जिनका एमएससी फाइनल ईयर चल रहा है या बीएड लास्ट ईयर चल रहा है, वो सभी लोग बैच से जुड़ने के लिए इस नंबर पे व्हाट्सएप करें, ज्वाइन बायोलॉजी लिखकर भेजें। और जिनकी प्रिपरेशन बेहतर तरीके से हो गई है, अपनी प्रिपरेशन को और बेहतर बनाने के लिए प्रैक्टिस सेशन के माध्यम से अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए ज्वाइन श्योर टेस्ट सीरीज लिखकर भेजें, जिसमें लगभग 12,250 प्रश्नों की श्रृंखला हम लोगों ने देखी है। दोस्तों, आप में से सभी लोगों ने आज देखा है, आज सैटरडे था, आपके एलटी के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, आपके जीआईसी के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, आपके एलटी के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, जीआईसी के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, केवीएस के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, एनवीएस के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, ईएमआरएस के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, बिहार के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, झारखंड के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, राजस्थान के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, हरियाणा के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, डीएसएसबी के एग्जाम को ध्यान में रखते हुए, आपकी संस्था में जीएस का बैच चल रहा है। आप सभी लोगों ने देखा होगा कि पांच घंटे इकतीस मिनट की क्लास हुई है, जिसमें हम सभी लोगों ने प्रैक्टिस सेशन किया है। आप में से कई सारे लोग हैं जिनका डेटा फिनिश हो गया होगा, लेकिन किसी कारण, मतलब किसी भी तरह से अरेंज करके वो क्लास में प्रेजेंट होंगे। तो ये सारे एग्जाम आपसे जीएस की डिमांड करते हैं। तो आप सभी लोग जीएस को कंप्लीट करने के लिए, जीएस को बेहतर बनाने के लिए हमारे इस बैच जीएस के बैच से जुड़ सकते हैं। और जीएस के बैच से जुड़ने के लिए आप सभी लोग जीएस की क्लास में थंबनेल लिखा है, जिसमें two double four two double eight number है। आप उस नंबर पे व्हाट्सएप करके जीएस के बैच से जुड़ सकते हैं। धीरे-धीरे जो आप ये मेहनत करेंगे, ये आने वाले एग्जामिनेशन में आपको बहुत फायदा देगा। जब एलटी की वैकेंसी अनाउंस हो जाएगी तब आपको लगेगा कि जीएस पढ़ लेना चाहिए था, लेकिन अभी भी वक्त है, आप सभी लोग जीएस के लिए क्लास को जोड़ सकते हैं।
एगारिकस में हम सभी लोग पहले प्रश्न की श्रृंखला में देखेंगे फिलिंग द ब्लैंक्स टाइप के प्रश्न जो हमारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है और इसमें सगुफी परवीन जी ने आंसर कर दिया है, रीना सिंह जी ने आंसर कर दिया है, गरिमा पांडे जी ने आंसर कर दिया है, समीना शेख जी, वालेकुम अस्सलाम, आफरीन सिद्दीकी जी, संगीता सिंह जी, जी सृजल पांडे जी, निदा फरहीन जी, जी अलका यादव जी, लक्ष्मी कुमारी जी, जी अनुपा तिवारी जी, मनोज शर्मा, मनोज शर्मा जी, मनोज कुमार जी, वंदना ठाकुर जी, सुरभि जी, उषा गुप्ता जी, लगभग सभी लोगों के आंसर आ रहे हैं। साक्षी भारती जी, रोली जी। In Agaricus the fruiting body is made up of mycelium. अगर आपसे पूछा जाए कि एगारिकस में जो एगारिकस है उसकी फ्रूटिंग बॉडी जो है वो किसकी, किस माइसीलियम की बनी होती है, तो आप बताएँगे ये टर्शरी माइसीलियम की बनी होती है। सभी लोगों का आंसर आ रहा है सर टर्शरी माइसीलियम होगा, लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर है जी, लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, mushrooms frequently appears in circle on the ground. Mushroom जो होते हैं ये रिंग के फॉर्म में, सर्किल के फॉर्म में उपस्थित होते हैं, ये सर्किल के फॉर्म में उपस्थित होते हैं, रिंग के फॉर्म में उपस्थित होते हैं। इनके रिंग के फॉर्म की ये जो क्वालिटी होती है, इस क्वालिटी को क्या कहते हैं, तो आप सभी को याद होना चाहिए, this phenomena is known as, इस फिनोमिना को कहा जाता है, क्या कहा जाता है, इस फिनोमिना को फेयरी रिंग्स के नाम से जानते हैं। तो आप में से जिनका आंसर आ रहा होगा कि इसे फेयरी रिंग्स के नाम से जानते हैं, सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा it is known as fairy rings. इसे हम लोग क्या कहते हैं, इसे हम लोग फेयरी रिंग्स के नाम से जानते हैं और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा। Umbrella like cap of mushroom is known as, कह रहे हैं कि अम्ब्रेला की तरह जो कैप ऑफ मशरूम होता है उसे किस नाम से जानते हैं। Umbrella like cap of mushroom is known as, umbrella like cap of mushroom is known as. आप जब मशरूम को देखते हैं तो आपको याद होगा मशरूम में आपको दो बातें देखने को मिलती है। मशरूम के स्ट्रक्चर में आपको दो बातें देखने को मिलती हैं। एक है umbrella like structure like this. इस अम्ब्रेला लाइक स्ट्रक्चर को हम लोग क्या कहते हैं, आप सभी को याद है, इस अम्ब्रेला लाइक स्ट्रक्चर को पाइलियस कहते हैं। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा दिस इज पाइलियस। और इस स्ट्रक्चर को आप बताएँगे स्ट्राइप कहते हैं, जो स्टेम लाइक स्ट्रक्चर होता है। यहाँ बीच में एन्यूलस प्रेजेंट होता है, दिस इज कॉल्ड एन्यूलस। यहीं से वेलम लगा होता है जो कनेक्ट करता है, दिस इज कॉल्ड वेलम। तो एन्यूलस, वेलम, पाइलियस, स्ट्राइप, गिल्स, ये सब इसमें प्रेजेंट होते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, members of the family Polyporaceae are commonly known as. कह रहे हैं कि member of, member of family Polyporaceae को कॉमनली हम लोग किस नाम से जानते हैं? आप बताएँगे सर, इसे हम सभी लोग पोर फंजाई के नाम से जानते हैं, या इसे हमने बताया था कि इसे ब्रैकेट फंजाई के नाम से भी जानते हैं, इसे ब्रैकेट फंजाई के नाम से जानते हैं, या इसे हम लोग पोर फंजाई के नाम से जानते हैं। एगारिकस में जो पॉसिबल प्रश्न बन सकते हैं वो आपके सामने हैं। कह रहे हैं कि पॉलीपोरेसी फैमिली के जो मेंबर हैं उनको कॉमनली किस नाम से जानते हैं? आप बताएँगे सर, इसे ब्रैकेट फंजाई के नाम से जानते हैं या इसे पोर फंजाई के नाम से जानते हैं। इसे हम लोग ब्रैकेट फंजाई के नाम से जानते हैं या फिर इसे हम लोग पोर फंजाई के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी स्क्रीन पर। The commonly cultivated mushroom is, mushroom की कई सारी स्पेसीज हमने आपको बताया था, जिससे उम्मीद करता हूँ कि आपको एक स्पेसीज बहुत अच्छे से याद है कि commonly cultivated mushroom is, commonly cultivated mushroom कौन सा होता है? आप सभी को याद होगा एगारिकस बाइस्पोरस। ये जो एगारिकस बाइस्पोरस है ये कैसा मशरूम है? कल्टीवेटेड मशरूम है। कॉमनली कल्टीवेटेड मशरूम इज, तो आप बताएँगे commonly cultivated mushroom is Agaricus bisporus. एक मशरूम आपको याद कराया था फील्ड मशरूम, किसे फील्ड मशरूम के नाम से जानते हैं? अगर आपसे पूछा जाए कि इसमें से किसे फील्ड मशरूम के नाम से जानते हैं तो उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों का आंसर आएगा एगारिकस कंपेस्ट्रिस। एगारिकस कंपेस्ट्रिस को हम सभी लोग किस नाम से जानते हैं? इसे फील्ड मशरूम के नाम से जानते हैं। तो आपको कल्टीवेटेड मशरूम और फील्ड मशरूम ये दोनों पॉइंट याद रखना है जी। <clears throat> कल्टीवेटेड मशरूम और फील्ड मशरूम ये दोनों पॉइंट याद रखना है। ये दोनों पॉइंट आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। ट्रू और फॉल्स बताना है आप सभी लोगों को। Agaricus is a saprophytic fungus. Agaricus saprophytic fungus होता है, ये सड़े गले स्थानों पर पाया जाता है। बताने की कोशिश करिएगा दिस इज राइट और नॉट. एगारिकस जो होता है ये सैप्रोफिटिक फंगस होता है। आप सभी का आंसर आएगा yes sir, Agaricus is saprophytic fungus, this is true. ये सच बात है कि एगारिकस जो है ये सैप्रोफिटिक फंगस होता है। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने है, basidiospore on germination, basidiospore germinate करता है, gives rise to dikaryotic mycelium, और ये डाइकैरियोटिक माइसीलियम देता है।
कह रहे हैं कि बेसिडियोकार्प है, ये पॉजिटिव स्ट्रेन का है, ये बेसिडियोकार्प है, ये निगेटिव स्ट्रेन का है। बेसिडियोकार्प जब जर्मिनेट करता है दोस्तों तो आपको पता है ये मोनोकैरियोटिक माइसीलियम बनाता है। क्या बनाता है? मोनोकैरियोटिक माइसीलियम बनाता है। ये जब जर्मिनेट करता है तो मोनोकैरियोटिक माइसीलियम बनाता है। क्या बनाता है? मोनोकैरियोटिक माइसीलियम बनाता है। तो यहां पर लिखा है डाइकैरियोटिक माइसीलियम बनाता है, दिस इज फॉल्स. और उम्मीद करते हैं सभी लोगों को याद होगा, दिस इज फॉल्स. ये मोनोकैरियोटिक माइसीलियम बनाता है और मोनोकैरियोटिक माइसीलियम में क्लैंप फॉर्मेशन होता है, जिसके बाद डाइकैरियोटिक माइसीलियम का फॉर्मेशन होता है। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन तीसरा आपकी स्क्रीन पर, in Agaricus fairy rings are formed due to centrifugal growth of the subterranean mycelium. कह रहे हैं कि इन एगरिकस, एगरिकस में फेयरी रिंग्स का फॉर्मेशन होता है। आप बताएंगे yes sir, this is true, this is true ji, this is true. किसका फॉर्मेशन होता है? फेयरी रिंग्स का फॉर्मेशन होता है एगरिकस में। आप सभी लोग जानते रहें एगरिकस में फेयरी रिंग्स का फॉर्मेशन होता है। और उम्मीद करते हैं लगभग आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, ये ट्रू है। आप सभी लोग इसी तरीके से पूरी ईमानदारी के साथ, पूरी ईमानदारी के साथ अपने प्रश्नों को सॉल्व करते रहें। जितना टॉपिक आपको पढ़ाया गया है उस टॉपिक में ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। आपको याद आ रहा है मुझे कि मॉर्निंग में सुबह 8:35 पर एक मैसेज आया था जिसमें हमने आपको बताया था कि जो है गुंजा कुमारी जी का नाम बताया था, आप सभी लोगों को याद होगा। गुंजा कुमारी जी आपके ओल्ड बैच की स्टूडेंट हैं। गुंजा कुमारी जी की लाइन है, थोड़ा सा देखिए। गुंजा कुमारी जी ने मैसेज किया था, इन्होंने जब इनका प्री में सिलेक्शन हुआ तो कोई मैसेज नहीं, जब इनका जो है एग्जाम था तो कोई मैसेज नहीं, लेकिन आज इनका सुबह आठ बज के पैंतीस मिनट पर मैसेज आया, गुड मॉर्निंग सर। मैसेज में लिखा था गुड मॉर्निंग सर, कल 1/3/2024 को झारखंड पीजीटी का फाइनल रिजल्ट अनाउंस हुआ है, जिसमें मेरा फाइनल सिलेक्शन हुआ है। गुंजा कुमारी, मैंने आ, मैं आपके ओल्ड बैच की स्टूडेंट हूं, फर्स्ट अटेम्प्ट में ही सिलेक्शन हुआ है सर। ये सब आपकी मेहनत का नतीजा है, बहुत बहुत धन्यवाद सर। मतलब ऐसे मैसेज हम चाहते हैं कि अब जो है वक्त आ रहा है और आपके भी दिन आ रहे हैं जी। जिस दिन आपका एग्जाम होगा, खास करके टीजीटी का, खास करके पीजीटी का और आने वाले एलटी का और जीआईसी का, ये चार एग्जाम जो हमारे यूपी के लोग हैं खासा इस पर मेहनत कर रहे हैं और ये सिर्फ यूपी में जॉब करना चाहते हैं, मेहनत कर रहे हैं और यूपी में जॉब करना चाहते हैं, उन सभी के लिए जिस दिन ये रिजल्ट अनाउंस करेगा एग्जाम के बाद, उसमें आप में से जो ऐसे लोग हैं लगातार दो साल से जुड़े हुए हैं, पिछले सोलह महीने से मेहनत कर रहे हैं। एक फोन आया था तो अजय कुमार शर्मा का शायद, हाँ अजय कुमार का फोन था। अजय कुमार ने कहा सर पिछले सोलह महीने से बायोलॉजी में इस कदर से जुटे हैं कि बस एग्जाम हो जाना चाहिए। वही सेम सिचुएशन आपके सामने है, लेकिन हम आपसे कहते हैं कि आप सभी लोग पूरी ईमानदारी के साथ जुड़े रहें और जो मेहनत है उसे आप लोग कंटिन्यू करते रहें। ये जो मेहनत है ये आपकी आने वाले एग्जामिनेशन में यहां से आपको बाहर नहीं होना है, इनमें से कहीं ना कहीं सिलेक्शन ले लेना है। और जब आप, और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, हर क्लास में जो आपको क्लास पढ़ाया है, हर सैटरडे को जो प्रैक्टिस कराया है, और ये सैटरडे की जो प्रैक्टिस होती है ये टॉपिक वाइज होती है, और टॉपिक वाइज जैसे एगरिकस है तो जितने क्वेश्चन होंगे एगरिकस से होंगे, आपका फाइनल पक्सीनिया से जितने क्वेश्चन होंगे पक्सीनिया से होंगे, लीच से जितने क्वेश्चन होंगे लीच से होंगे, नेरीस से जितने क्वेश्चन हैं नेरीस से होंगे। ये आपके पास लगभग 50 से ज्यादा प्रैक्टिस सेट होते हैं और अगर आप उसका कैलकुलेशन करेंगे तो लगभग 4000 प्रश्न आपके पास हैं और इनकी प्रैक्टिस बार-बार करते रहिएगा, डायरेक्ट आपको एग्जामिनेशन में प्रश्न देखने को मिलेंगे। और हम भी चाहते हैं कि गुंजा कुमारी जैसे आप सभी लोगों का भी फर्स्ट अटेम्प्ट में सिलेक्शन होना चाहिए, जिससे कि आप सभी के अंदर एक एनर्जी बूस्टअप हो और फिर उसके बाद आपका अगला टारगेट शुरू होगा जिसमें आपको असिस्टेंट प्रोफेसर बनने का मौका मिलेगा। सीएसआईआर को क्लियर करना है, असिस्टेंट प्रोफेसर भी बनना है। अभी सफर आपका रुकना नहीं है, ये सफर कंटिन्यू चलते रहना है जब तक आप अपने मुकाम को ना पा जाएं। तो इस तरह से आप सभी लोग जुटे रहें, आप सभी लोगों को बेहतरीन तरीके से मेहनत का रिजल्ट जरूर मिलेगा। खतीजा शहजाद जी वालेकुम अस्सलाम, साक्षी भारती जी, अनुपूर्णा जी, नीलम जी, सभी को गुड इवनिंग। हिंदू संस्कृत जी प्रणाम, खुश रहिए। मनोज कुमार जी, श्रद्धा मिश्रा जी, महिमा मिश्रा जी, गरिमा पांडे जी, जी त्रिशा यादव जी, जी श्रद्धा जी प्रणाम, खुश रहिए। श्रीधर तिवारी जी, यूपी में जॉब करना है सर जी, यूपी में जॉब करना है तो थोड़ा सा यूपी कहता है अप रहें, क्या रहें, अप रहें।
जी। <clears throat> अभी तो सिलेक्शन आप वैसे अगर देखें तो लगभग 200 स्टूडेंट्स हैं जो अपने संस्था से कहीं ना कहीं सेलेक्ट हो चुके हैं। लगभग 200 स्टूडेंट्स हैं जिनका सिलेक्शन अपनी संस्था से डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में, डिफरेंट डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स में टीजीटी के लेवल पर सेलेक्ट हो चुके हैं। और अभी बारी है अब फिर से यूपी TGT PGT की, एलटी की, जीआईसी की। आप सभी लोग तैयार रहेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 आपकी स्क्रीन पर। All species of Agaricus are not edible. Agaricus की सभी स्पेसीज खाई नहीं जाती, सभी खाने योग्य नहीं होती। आप कहेंगे यस सर, एगारिकस में हम सभी लोगों ने 6 स्पेसीज पढ़ा था जिसमें से 2 खाने योग्य थी और 4 जहरीली थी। इसका मतलब ये क्या है? ये ट्रू है, दिस इज द ट्रू। और लगभग आप सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, this is true. Next question पर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 आपकी स्क्रीन पर। Sexual reproduction in Agaricus is oogamous type. Agaricus में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऊगैमस टाइप का होता है। जब हम सभी लोगों ने एगारिकस में रिप्रोडक्शन पढ़ा था तो आप लोगों ने क्या पढ़ा था? ऊगैमस टाइप का होता है। तो आप बताएंगे नो सर, हम लोगों ने पढ़ा था इसमें तो सेक्स आर्गन का फॉर्मेशन ही नहीं होता है। Sex organ no, no male gamete, no female gamete, कोई मेल गैमीट नहीं, कोई फीमेल गैमीट नहीं। इसका जो पॉजिटिव स्ट्रेन का हाइफा होता है, निगेटिव स्ट्रेन का हाइफा होता है, यही हाइफा जो होते हैं यही गैमीट की तरह फंक्शन करते हैं, इसलिए इसके फ्यूजन को क्या कहते हैं? सोमैटोगैमी कहते हैं। क्या कहते हैं? सोमैटोगैमी कहते हैं। इसलिए ये क्या है? This is false. ये क्या है? ये फॉल्स है। सोमैटोगैमी कहते हैं, इसलिए ये क्या है? ये फॉल्स है। उम्मीद करते हैं कि ये भी बात आप सभी लोगों की क्लियर कि ये सोमैटोगैमी कहलाता है और ये फॉल्स है। In Agaricus the fruiting body is made up of. Agaricus में फ्रूटिंग बॉडी बनी होती है। In Agaricus the fruiting body is made up of. Fruiting body बनी होती है, किसकी बनी होती है? टर्शरी माइसीलियम की बनी होती है। किसकी बनी होती है दोस्तों? तो आप बताएंगे सर टर्शियरी माइसीलियम की बनी होती है। फ्रूटिंग बॉडी किसकी बनी होती है? टर्शियरी माइसीलियम की बनी होती है। किससे बनती है? सेकेंडरी माइसीलियम से बनती है। In Agaricus the reduction division takes place in. Agaricus में रिडक्शन डिवीजन होता है, बेसिडियोस्पोर में नहीं सर, क्लेमाइडोस्पोर में नहीं सर, बेसिडियम में होता है, तभी तो ये हैप्लॉयड स्ट्रक्चर होता है।
In Agaricus reduction division takes place in, आप बताएंगे एगारिकस में रिडक्शन डिवीजन बेसिडियम में होता है। किसमें होता है? बेसिडियम में होता है, इसीलिए ये हैप्लॉइड होता है। Fruiting body of Agaricus is called, Agaricus की फ्रूटिंग बॉडी को कहा जाता है, fruiting body of Agaricus is called, आप सभी का आंसर आ रहा होगा it is called basidiocarp. Fruiting body of Agaricus, Agaricus की फ्रूटिंग बॉडी को कहते हैं, आप सभी का आंसर आ रहा होगा इट इज कॉल्ड बेसिडियोकार्प, इसे बेसिडियोकार्प के नाम से जानते हैं। Which of the following is the fertile portion in the fruiting body of Agaricus? Agaricus की जो फ्रूटिंग बॉडी होती है, जिसमें आपने एगरिकस का नाम सुनते ही आप ऊपर से शुरू करते हैं, पाइलियस होता है सर, स्टाइप होता है सर, पाइलियस होता है सर, स्टाइप होता है सर, गिल्स होते हैं सर, और जो है एन्यूलस होता है सर, और इसमें एन्यूलस के बाद वेलम होता है सर। इसमें पाइलियस जो होता है ये फर्टाइल पोर्शन होता है। तो आप सभी का आंसर आएगा कौन सा पोर्शन फर्टाइल होता है, आप बताएंगे pileus is a fertile portion. Pileus जो होता है फर्टाइल पोर्शन होता है। हाइमेनियम क्या होता है? हाइमेनियम अगर आपसे पूछा जाए कि एगरिकस में हाइमेनियम क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा जब आपसे पूछा जाए हाइमेनियम क्या होता है तो व्हाट इज दिस, आप बताएंगे दिस इज, जी आपसे पूछा जाए व्हाट इज दिस, आप बताएंगे दिस इज मशरूम। ये क्या है? ये पाइलस है, ये गिल्स है, और ये जो गिल्स होते हैं, ये गिल्स जिससे कवर्ड होते हैं, इन्वलप जो होता है थिन इन्वलप, इस थिन इन्वलप को हाइमेनियम बोलते हैं। गिल्स जिससे कवर होता है, जिस थिन इन्वलप से गिल्स कवर होता है, दैट इज कॉल्ड, इसे हम लोग बोलते हैं हाइमेनियम। गिल्स की कवरिंग जो होती है वो हाइमेनियम कहलाती है। Fairy rings are formed by, आसान सा क्वेश्चन, फेयरी रिंग्स का फॉर्मेशन कौन करता है? आप सभी का आंसर आएगा सर फेयरी रिंग्स का फॉर्मेशन हमारा एगरिकस करता है। कौन करता है? हमारा एगरिकस करता है। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो हमने एगरिकस से संबंधित प्रश्नों को देखे, जिसमें हम सभी लोगों ने पहले फिलिंग द ब्लैंक्स का प्रश्न देखा, फिर हमने ट्रू फॉल्स का प्रश्न देखा, फिर हमने एमसीक्यूज का प्रश्न देखा। इस तरीके से लगभग 20 प्रश्न हम सभी लोगों ने एगरिकस के किए, और एगरिकस के ये प्रश्न, इतने प्रश्न आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। अब आगे मूव करते हुए चलते हैं। एक और क्वेश्चन है, देखिए, umbrella like cap of mushroom is, umbrella like cap जो मशरूम में प्रेजेंट होता है उसे हम लोग किस नाम से जानते हैं, उसे हम लोग क्या कहते हैं? उम्मीद करते हैं आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा।
अगर आपसे पूछा जाए कि umbrella like cap of mushroom is, mushroom में जो अम्ब्रेला लाइक कैप होता है, तो आप कहेंगे सर ये तो बहुत आसान है, this is called pileus. इसे हम लोग पाइलियस के नाम से जानते हैं और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा this is called pileus. याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट अगर हम बात करें आपसे तो हम लोग शुरू करते हैं यूरेडिनेल्स ऑर्डर का पक्सीनिया। पक्सीनिया किस ऑर्डर को बिलोंग करता है? This is important. Puccinia किस ऑर्डर को बिलोंग करता है? This is important. Prabha ji नमस्ते, खुश रहिए जी। खतीजा शहजाद जी जी, राधा वर्मा जी, अम्ब्रेला लाइक होता है, कैप पाइलस होता है। विवेक कुमार जी, विवेक जी कहाँ हैं? चंद्रकला जी, अनुपा तिवारी जी जी, Ankita with tricky bio hub ji, late कैसे हो गई, पता चला सात बजे क्लास है क्या जी। पहला क्वेश्चन आप सभी का जी, उम्मीद करता हूं कि सभी लोग बेहतरीन तरीके से आंसर करेंगे। Puccinia graminis, Puccinia graminis is, ये क्या होता है? Puccinia graminis is, Puccinia graminis क्या होता है? Puccinia graminis is a black rust, उस डिजीज को कहते हैं, it is a heteroecious rust. Puccinia graminis क्या होता है? Puccinia graminis is a heteroecious rust, ये हेट्रोसियस रस्ट होता है। आपको दो टाइप के रस्ट बताए थे, एक को बताया था आर्टोसियस, आर्टोसियस में बताया था जो अपनी लाइफ साइकिल केवल एक होस्ट में कंप्लीट करते हैं उन्हें आर्टोसियस कहते हैं, और जो मोर देन वन, जो एक से ज्यादा में कंप्लीट करते हैं, जो अपनी लाइफ साइकिल एक से ज्यादा में कंप्लीट करते हैं वो हेट्रोसियस होते हैं। तो आपका पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसाई अपनी लाइफ साइकिल वीट प्लांट में और बारबेरिस लीफ में कंप्लीट करता है, इसलिए ये क्या है? एक हेट्रोसियस रस्ट है। कैसा रस्ट है? हेट्रोसियस रस्ट है। और उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों को याद रहेगा, एक हेट्रोसियस रस्ट है। दूसरा क्वेश्चन है, काफी अच्छा है। In rust only one type of dikaryotic spores are formed, जिसमें केवल एक टाइप के डाइकैरियोटिक स्पोर्स बनते हैं उन्हें बोलते हैं माइक्रोस्पोर्स। इन माइक्रोस्पोर या माइक्रोसाइक्लिक, इन माइक्रोसाइक्लिक इसे बोलते हैं microcyclic. In microcyclic rust only one type of dikaryotic spores are formed, whereas in macrocyclic rust, जबकि मैक्रोसाइक्लिक रस्ट में, in macrocyclic rust more than one type of dikaryotic spores are formed, इसमें एक से ज्यादा डाइकैरियोटिक स्पोर्स का फॉर्मेशन होता है। तो यह भी याद रखिएगा, माइक्रोसाइक्लिक रस्ट में वन टाइप के डाइकैरियोटिक स्पोर्स बनते हैं, जबकि मैक्रोसाइक्लिक में मोर देन वन टाइप के डाइकैरियोटिक स्पोर्स का फॉर्मेशन होता है। Most most important.
<coughs> अच्छा सा क्वेश्चन है, इज आ मैक्रोसाइक्लिक फंगस। कौन है जो मैक्रोसाइक्लिक फंगस में आता है? कौन है जो मैक्रोसाइक्लिक फंगस में आता है? सभी लोगों का जवाब आएगा सर ये पीजीटी है, पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसाई है, जो किसमें आता है? जो मैक्रोसाइक्लिक फंगस में आता है। पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसाई पीजीटी है, जो किसमें आता है? जो मैक्रोसाइक्लिक फंगस में आता है। और उम्मीद करते हैं लगभग आप सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा, लगभग आप सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा। जब जो है आप सभी लोग <clears throat> इस तरह के प्रश्न सॉल्व करते हैं जिसमें ऑप्शन नहीं होता है, जिसमें ऑप्शन नहीं होता है तो आप काफी अच्छा फील करते हैं। जब आप इस तरह के प्रश्न सॉल्व करते हैं जिसमें ऑप्शन नहीं होता है तो आप काफी अच्छा, थोड़ा दिमाग पर प्रेशर होता है। In the life cycle of Puccinia graminis flexuous hyphae are present. बताइएगा, अगर हम लाइफ साइकिल देखें पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसाई की, अगर हम लाइफ साइकिल देखें तो आपको याद होगा जब आप लाइफ साइकिल देखे थे तो एक फ्लास्क शेप्ड स्ट्रक्चर बनता था और इस फ्लास्क शेप्ड स्ट्रक्चर को हम सभी लोग पिकनिडिया के नाम से जानते थे और इसी पिकनिडिया पर एक हाइफा का फॉर्मेशन होता था जिसे हम लोग फ्लेक्सुअस हाइफा के नाम से जानते थे। तो फ्लेक्सुअस हाइफा का फॉर्मेशन कहां होता है? फ्लेक्सुअस हाइफा का फॉर्मेशन होता है प्रेजेंट इन पिकनिडियम। कहां होता है? पिकनिडिया पर होता है। याद रखिएगा और उम्मीद करते हैं लगभग सभी को याद रखना चाहिए, लगभग सभी को याद रखना चाहिए। इसका फॉर्मेशन पिकनिडिया में होता है और उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों का करेक्ट आंसर चल रहा होगा। पिकनिडियम, और पिकनिडियम में मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है फ्लेक्सुअस हाइफा का फॉर्मेशन होता है। पिकनिडियम में फ्लेक्सुअस हाइफा का फॉर्मेशन होता है। अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं कौन आंसर करता है। Yellow rust of wheat is caused by, yellow rust of wheat is caused by, yellow rust of wheat कौन कॉज करता है? तो आप बताएंगे सर इसे कॉज करता है स्ट्रेलीफॉर्मी। कौन कॉज करता है? पक्सीनिया स्ट्रिलीफॉर्मी। पक्सीनिया की एक स्पीसीज होती है स्ट्रिलीफॉर्मी, पक्सीनिया स्ट्रिलीफॉर्मी। ये स्ट्रिलीफॉर्मी एक स्पीसीज होती है जो येलो रस्ट कॉज करती है। हमने आपको मोटा मोटा आपकी कॉपी में लिखवाया है कि येलो रस्ट कौन कॉज करता है, स्टिलीफॉर्मी। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी का करेक्ट आंसर आएगा कि पक्सीनिया स्टिलीफॉर्मी जो है ये, ये डिजीज कॉज करती है। Aeciospores of Puccinia most most important.
Aeciospores of Puccinia are produced on the surface of leaf. On the कहां प्रोड्यूस होता है तो आप बताएंगे लोअर सरफेस ऑफ बारबेरिस। ये एसियो स्पोर एसिडिया बनता है। एक कॉन्सेप्ट समझिए, हमने क्लास में पढ़ाते समय ये समझाया था कि अगर ये बारबेरिस की लीफ है, किसकी लीफ है, अगर ये बारबेरिस की लीफ है तो बारबेरिस की लीफ के अपर सरफेस पर, अपर सरफेस की बात करें लाइक दिस, अपर सरफेस पर फॉर्म होता है ये आपका cup shaped structure, sorry flask shaped structure, और इस फ्लास्क शेप्ड स्ट्रक्चर को पिकनिडिया बोलते हैं, पिकनिडिया। और इसके स्पोर्स निकलते हैं पिकनिडिया, और आकर के किस पर अटैच होते हैं, आकर अटैच होते हैं इस फ्लेक्सुअस हाइफा पर। फिर इस फ्लेक्सुअस हाइफा से मूव करते हैं, मूव करके आते हैं लोअर सरफेस पर। कहां मूव करके आते हैं, लोअर सरफेस पर आते हैं। और लोअर सरफेस पर जब ये आते हैं तो एक कप शेप्ड स्ट्रक्चर बनाते हैं, एक कप शेप्ड स्ट्रक्चर बनाते हैं लाइक दिस, एक कप शेप्ड स्ट्रक्चर बनाते हैं लोअर सरफेस पर। और ये जो पिकनिडिया से हाइफा आते हैं ये डाइकैरियोटिक होते हैं, यहां आते हैं, ये डाइकैरियोटिक हाइफा यहां बनते हैं। उसके बाद इसमें से निकलता है जी, इसमें से निकलता है एसियो स्पोर्स जो डिसजंक्टर द्वारा जुड़ा रहता है, डिसजंक्टर द्वारा जुड़ा रहता है। यह भी क्वेश्चन पूछता है कि किसके स्पोर्स डिसजंक्टर द्वारा जुड़े रहते हैं। दिस इज कॉल्ड एसिडियम, इसे एसिडियम कहते हैं। दिस इज कॉल्ड पिक्निडियम, इसे पिक्निडियम कहते हैं। ये दोनों बारबेरिस के लीफ पर बनते हैं। ये भैया अपर सरफेस पर बनता है और ये भैया लोअर सरफेस पर बनता है, लोअर सरफेस पर बनता है। ये लोअर सरफेस पर बनता है। उसके बाद ये कोई इंफेक्शन नहीं करता, ये बाहर आ जाता है, डाइकैरियोटिक फॉर्म में होता है और मूव करते हुए, ढूंढते हुए, ढूंढते हुए, किसको ढूंढते हुए, ये ढूंढते हुए वीट प्लांट को, वीट प्लांट को ढूंढते हुए वीट के प्लांट पर पहुंचता है। और जब वीट के प्लांट पर पहुंचता है तो वहां पर पहुंचकर ये डिजीज कॉज करता है, ये डिजीज कॉज करता है, यहां पर पहुंचता है तो यहां पर ग्रो करता है। तो एकदम कॉन्सेप्ट आप सभी लोग अपने क्लियर रखिएगा, बेहतरीन तरीके से क्लियर रखिएगा कि पिक्निडियम जो होता है ये बारबेरिस के अपर लीफ पर बनता है, एसिडियम जो होता है ये बारबेरिस के लोअर लीफ पर बनता है। यह भी याद रखना कि एसिडियम से जो एसियो स्पोर्स बनते हैं वो बारबेरिस लीफ को इन्फेक्ट नहीं करते, वो डिसजंक्टर के द्वारा जुड़े होते हैं और डिसजंक्टर जैसी संरचना इसी स्पोर के बीच में दिखाई देती है। उम्मीद करते हैं ये बातें आप सभी लोगों की क्लियर। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, याद रहेगा जी, उम्मीद करते हैं सभी लोगों को याद रहेगा। Aeciospores of Puccinia are produced on the leaf, on produce on the lower surface.
यहां हो जाएगा lower surface of the Berberis leaf. किसकी लीफ पर? बारबेरिस वल्गेरिस लीफ। उम्मीद करते हैं सभी लोगों को ये पॉइंट क्लियर और सभी लोगों को ये क्वेश्चन भी clear. Next question 7, in Puccinia graminis meiosis occurs at the time of germination of. Meiosis जो है किसके जर्मिनेशन पर होता है? याद रखना मियोसिस जो है जर्मिनेशन ऑफ टेलिटोस्पोर होता है। टेलिटोस्पोर्स, टेलिटोस्पोर के जर्मिनेशन पर मियोसिस देखने को मिलता है, तभी तो हेप्लॉइड स्पोर का फॉर्मेशन होता है। मियोसिस बनता है टेलिटोस्पोर में। Puccinia graminis meiosis occurs at the time of germination of, important है, याद रखना है कि मियोसिस जो है ये टेलिटोस्पोर के जर्मिनेशन पर बनता है और ये बातें, ये बात सभी लोगों को याद रखनी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। यहां से क्वेश्चन लोगों से गलत हो जाते हैं। Professor KC Mehta work on the recurrence of rust in India while he was at, जब कहां थे तो आप बताएंगे while he was at A G R A Agra. जब वो आगरा में थे तब उन्होंने रिकरेंस ऑफ रस्ट पर अध्ययन किया था। केसी मेहता ने रिकरेंस ऑफ, केसी मेहता ने रिकरेंस ऑफ रस्ट पर अध्ययन किया था। कब किया था? जब वो आगरा में थे। जी, जब वो कहां थे? जब वो आगरा में थे तब उन्होंने वर्क किया था रिकरेंस ऑफ रस्ट पर। ट्रू एंड फॉल्स, उम्मीद करते हैं सभी लोग आंसर बेहतरीन तरीके से करेंगे, अच्छे से पढ़िएगा, आंसर करिएगा। Heteroecious rust means that the pathogen needs only one host to complete its life cycle. आप कहेंगे घोर अन्याय है सर, अभी पढ़ के सीखा हूं कि हेट्रोसियस में मोर देन वन होस्ट होते हैं, ऑटोसियस में केवल एक होस्ट होते हैं। दिस इज ट्रूली या यूनिवर्सली फॉल्स। ये क्या है? ये यूनिवर्सली फॉल्स है। राजेंद्र जी, सुमित्रा मुर्मू जी, मंजू कुमारी जी, सौरभ मौर्य जी, खतीजा शहजाद जी, मधु जी, सृजल पांडे जी, प्रभा जी, प्रिया वर्मा जी, राधा वर्मा जी, विनय मैनी जी, त्रिशा यादव जी, कविता भट्ट जी, योगिता तिवारी जी, उषा गुप्ता जी, सोनम जी, लक्ष्मी जी, नेहा शर्मा जी, संगीता सिंह जी, अलका जी, हिंदू संस्कृत जी, अंकिता जी, आफरीन सिद्दीकी जी, रीना सिंह जी, अनुपा तिवारी जी, शिल्पी श्रीवास्तव जी, सौरभ जी, अलका यादव जी। उम्मीद करते हैं सभी लोगों को यहां तक की बातें क्लियर।
A macrocyclic rust produce variety of spores of which at least two are binucleate. यहां एक बात फंसी है, टू आर बाइन्यूक्लिएट, इसमें से दो जो होते हैं वो बाइन्यूक्लिएट होते हैं जी। तो आप बताएंगे यस सर, कौन सा बाइन्यूक्लिएट होता है? एक एसिडियोस्पोर्स होता है, एसियोस्पोर्स होता है, वो बाइन्यूक्लिएट होता है। एक यूरिडोस्पोर होता है, वो बाइन्यूक्लिएट होता है जी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा sir ji this is true, this is true. और लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर होना चाहिए this is true. ये क्या है? ये आपके लिए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री आपकी स्क्रीन पर। Smut disease in cereals are caused by different species of Puccinia. Cereals में स्मट डिजीज जो है डिफरेंट स्पीसीज ऑफ पक्सीनिया से होती है। तो आप बताएंगे सर पक्सीनिया बाबा तो रस्ट कॉज करते हैं, ये रस्ट कॉज करते हैं, दिस इज आल्सो फॉल्स। ये भी क्या है? ये भी फॉल्स। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का क्लियर होना चाहिए, this is also false. Done. उम्मीद करते हैं आप सभी लोग अच्छा फील कर रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, teleutospores are unicellular spores. Teleutospores जो होते हैं वो यूनिसेलुलर स्पोर्स होते हैं जी। टेलिटोस्पोर्स यूनिसेलुलर होते हैं। आप बताएंगे टेलिटोस्पोर यूनिसेलुलर नहीं, ये मल्टीसेलुलर होते हैं। यूनिसेलुलर नहीं, ये मल्टीसेलुलर होते हैं जी। टेलिटोस्पोर जो होते हैं ये मल्टीसेलुलर होते हैं। उम्मीद करते हैं ये भी क्वेश्चन आपका correct. Puccinia graminis tritici produces pycnidiospores and aeciospores on Berberis. कह रहे हैं कि Puccinia graminis produces pycnidiospores and aeciospores on Berberis. आप कहेंगे ये भी यूनिवर्सल ट्रूथ है sir, this is universal truth. ये है आपका यूनिवर्सल ट्रूथ। ये दोनों कहां बनते हैं? बारबेरिस लीफ पर, एक अपर सरफेस पर, एक लोअर सरफेस पर। Uredospore of Puccinia graminis are uninucleate. Uredospore जो होता है, यूरिडोस्पोर किसकी बात हो रही है? ये वाले स्पोर की बात हो रही है कि यूरिडोस्पोर जो होता है, ये यूरिडोस्पोर्स कहां से आया है? ये आया है एसियोस्पोर से। ये कैसा होता है? ये यूनिन्यूक्लिएट होता है। आप कहेंगे नो सर, ये बाई न्यूक्लिएट होता है। ये इसकी बॉडी होती है और ये इसका स्टॉक होता है।
स्टॉक और बॉडी वाला व्यक्ति कैसा होता है? ये बाई न्यूक्लिएट होता है। एक बात और बताया था, इसमें चार जर्म पोर पाए जाते हैं, इसमें चार जर्म पोर पाए जाते हैं, याद है ना? इसमें चार जर्म पोर पाए जाते हैं और उम्मीद करते हैं आप सभी को याद होगा। इसमें चार जर्म पोर पाए जाते हैं, आशा करते हैं सभी लोगों को याद होगा। ये यूनिन्यूक्लिएट नहीं होता, ये कैसा होता है दोस्तों? ये बाई न्यूक्लिएट होता है, बाई न्यूक्लिएट होता है, चार जर्म स्पोर होते हैं। बहुत अच्छे, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर। Uredospore of Puccinia on germination give rise to an epibasidium. कह रहे हैं कि uredospore of Puccinia on germination give rise to, give rise to epibasidium. आप कहेंगे नहीं sir, give rise to basidium, ये बेसिडियम देता है, एपीबेसिडियम नहीं। This is also false. Uredospore of Puccinia on germination give rise to an epibasidium, नहीं बेसिडियम। इसका सही आंसर हो जाएगा basidium is the right answer. ये भी क्या है? ये भी फॉल्स है। ये भी क्या है? This is also false. Uredospore surviving on collateral host may be one the source of infection. Uredospore surviving on collateral host may be one of the sources of infection. आप बताएंगे yes sir, this is the source of infection. True. ये यूरिडोस्पोर जो होता है ये सोर्स ऑफ इंफेक्शन के बारे में बात करता है। This is true. थोड़ा सा मन लगा करके अच्छा काम करिएगा और बेहतरीन तरीके से करिएगा जी, और अच्छा होगा। मल्टीपल क्वेश्चंस, अगर हम मल्टीपल क्वेश्चन की बात करें, in Puccinia graminis the sexual reproduction occurs by, sexual reproduction किसके द्वारा होता है? सोमैटोगैमी, स्पर्मेटाइजेशन, गैमेटेंजियल कॉन्टैक्ट या गैमेटेंजियल कॉपुलेशन, किसके द्वारा होता है? टेल मी फास्ट, किसके द्वारा होता है? तो बच्चा बच्चा जानता है कि इसमें जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है वो स्पर्मेटाइजेशन के द्वारा होता है। पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसाई में कैसा होता है? तो आप बताएंगे स्पर्मेटाइजेशन के द्वारा होता है। सोमैटोगैमी एगरिकस में होता है, कूटे भी जाएंगे आप लोग। सोमैटोगैमी एगरिकस में होता है, स्पर्मेटाइजेशन द्वारा पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसाई में होता है। पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसाई में स्पर्मेटोगैमी द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर टू आपकी स्क्रीन पर। The binucleate cell in black rust of wheat is found in. कह रहे हैं कि बाइन्यूक्लिएट सेल जो है ये पाई जाती हैं, किसमें पाई जाती हैं? तो आप सभी लोग जानते हैं बाइन्यूक्लिएट सेल पाई जाती हैं, किसमें पाई जाती हैं? ब्लैक रस्ट में। आप बताएंगे सर यूरिडोस्पोर में पाई जाती हैं। हाँ भाई चलेगा।
टेलिटोस्पोर में पाई जाती हैं, हाँ सर चलेगा। टेलिटोस्पोर में पाई जाती हैं, चलेगा। एसियोस्पोर में पाई जाती हैं, चलेगा। तो ये सभी हैं जो बाई न्यूक्लिएट होती हैं। आंसर उम्मीद करते हैं आंसर आना चाहिए बोथ the above. ये होती हैं जो बाई न्यूक्लिएट होती हैं और आपका आंसर आना चाहिए सी। और आप में से मैक्सिमम लोगों का सी आंसर आ रहा है, कुछ कहने की बात नहीं है जी। उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की क्लियर। डन टू ऑल, लगभग सभी लोगों का clear. Puccinia causes the, Puccinia cause करता है leaf rust of wheat, curling of wheat leaf, infection of the wheat grain, none of the above. सभी का आंसर आएगा कि it causes leaf rust. Puccinia causes, Puccinia causes leaf rust of wheat. Puccinia causes leaf rust of wheat. Puccinia क्या कॉज करता है? Puccinia leaf rust of wheat cause करता है। लगभग आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है कि Puccinia causes leaf rust of wheat. Which one of, which one is monokaryotic spore? इसमें से कौन सा मोनोकैरियोटिक स्पोर है इन पक्सीनिया ग्रामिनिस? पक्सीनिया ग्रामिनिस में इसमें से कौन सा है जो मोनोकैरियोटिक स्पोर्स है? पिक्निडियो, पिक्नियोस्पोर्स, एसियोस्पोर्स, टेल्टोस्पोर, यूरोडोस्पोर्स। उम्मीद करते हैं सभी लोगों को क्लियर है। सर जी वो जो पिक्निडियम से निकला था उसी में तो था कि ये हेप्लॉइड था, यही तो हेप्लॉइड था पिक्नियोस्पोर्स। पिक्नियोस्पोर्स is monokaryotic. कैसा होता है? मोनोकैरियोटिक होता है। और सभी का करेक्ट आंसर आ रहा है मोनोकैरियोटिक होता है पिक्नियोस्पोर्स। अच्छे, बहुत अच्छे, वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी स्क्रीन पर। The cause for annual recurrence of rust disease in India was discovered by. हमें इसमें केवल आपके आंसर चेक करना है, फटाफट आंसर करिए, इसमें हमें आपके आंसर चेक करना है। क्वेश्चन नंबर जी बताने की कोशिश करिएगा। ये देखिए सेसी मैसी जी ने बताया कि मेहता जी हैं सर, केसी मेहता साहब जी। कौन है? केसी मेहता साहब हैं। अनिल कुमार जी ने, उषा गुप्ता जी ने, मनोज कुमार जी ने, अनुपा तिवारी जी ने, राजीव कुमार जी ने, वंदना जी ने, शिल्पी जी ने, विनय मैनी जी ने, अनिल कुमार जी ने, हिंदू संस्कृत जी ने, कविता भट्ट जी ने, जीएस फॉर नेक्स्ट एग्जाम जी ने, बायोलॉजी स्टडी पॉइंट्स जी ने, आफरीन सिद्दीकी जी ने, सुमित्रा मुर्मू जी ने, संगीता सिंह जी ने, रीना सिंह डैजी जी, प्रिया वर्मा जी ने, वंदना मौर्य जी ने जी, अलका यादव जी, मंजू कुमारी जी, रीना सिंह जी, सिजल पांडे जी, राधा, राधा वर्मा जी। लगभग सभी का करेक्ट आंसर है KC Mehta is the right answer. Next question, question number six, heteroecious fungus is. इसमें से कौन सा है जो हेट्रोसियस फंगस है? आप बताएंगे पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसाई।
is heteroecious fungus. Puccinia graminis tritici is heteroecious fungus. अगर आपसे पूछा जाए कौन सा हेट्रोसियस फंगस है तो आप बताएँगे Puccinia graminis tritici. Black rust of wheat is caused by, black rust of wheat कौन कॉज करता है? उम्मीद करता हूँ सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा कि black rust of wheat cause करने वाला कौन है, तो आप सभी का आंसर आएगा पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसाई है, जो black rust of wheat cause करता है। ब्लैक रस्ट ऑफ व्हीट कौन कॉज करता है? आप सभी का करेक्ट आंसर आएगा पीजीटी, पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसाई है जो black rust of wheat cause करता है। Diplo, diploidization, diploidization in Puccinia graminis occurs. Diploidization Puccinia graminis में होता है। आप सभी लोग बताएँगे सर ये होता है एसियो स्पोर्स के द्वारा। किसमें, किसके द्वारा होता है? एसियो, एसीडियो स्पोर्स के द्वारा या एसियो स्पोर्स के द्वारा डिप्लॉइडाइजेशन देखने को मिलता है। पक्सीनिया ग्रामिनिस ट्रिटिसाई में डिप्लॉइडाइजेशन किसके द्वारा देखने को मिलता है? एसियो स्पोर्स। आंसर करके इसे अपने की पॉइंट्स में रख लीजिएगा। In Puccinia monokaryotic mycelium develops after the germination of. Monokaryotic mycelium किसके जर्मिनेशन के बाद बनता है? सभी का आंसर आएगा बेसिडियो स्पोर के जर्मिनेशन के बाद बनता है सर जी। किसके बाद? बेसिडियो स्पोर जर्मिनेट करता है तो मोनोकैरियोटिक माइसीलियम बनता है। मोनोकैरियोटिक माइसीलियम कब बनता है? तो आप बताएँगे जब बेसिडियो स्पोर जर्मिनेट करता है तो मोनोकैरियोटिक माइसीलियम का फॉर्मेशन होता है। और आशा करते हैं लगभग आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, basidiospore is the right answer. Teleutospores are, अगर आपसे पूछा जाए कि टेलिटोस्पोर्स क्या होते हैं, मोटाइल स्पोर्स होते हैं, यूनिसेलुलर स्पोर्स होते हैं, हेक्सागोनल होते हैं या बाइसेल्ड होते हैं, तो हर कोई बता रहा होगा कि हेक्सागोनल की बात करेंगे सर तो हम लोग भाग कर दौड़ कर चले जाएँगे। कहां? हम लोग भाग कर दौड़ कर चले जाएँगे। ये होता है हेक्सागोनल और ये डिसजंक्टर द्वारा जुड़ा होता है और ये कहलाता है एसियो स्पोर्स। ये क्या कहलाता है? एसियो स्पोर्स या एसीडियो स्पोर्स। इसे एसीडियो स्पोर्स कहते हैं जो हेक्सागोनल होता है। सर जी ये अगर टेलिटोस्पोर की बात करते हैं आप तो टेलिटोस्पोर के स्पोर्स ऐसे होते हैं लाइक this, इस तरीके से होते हैं और ये बाई सेल्ड होते हैं। कैसे होते हैं? एक एक दो सेल, इसमें बाई सेल्ड स्ट्रक्चर होती है। कैसा स्ट्रक्चर होता है? बाई सेल्ड। और उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा this is bicelled. ये कैसा होता है? ये बाई सेल्ड स्ट्रक्चर होता है। और उम्मीद करते हैं लगभग आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर है this is bicelled structure.
Teleutospores of Puccinia are, Puccinia का जो टेलिटोस्पोर होता है वो कैसा होता है? आप बताएंगे सर, अभी हम लोगों ने बताया कि बाई सेल्ड होता है, इसका सही आंसर हो जाएगा ये टू सेल्ड स्ट्रक्चर होता है। कैसा होता है दोस्तों? टू सेल्ड स्ट्रक्चर होता है। और उम्मीद करते हैं लगभग आप में से सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, this is two celled structure. ये कैसा होता है? ये टू सेल्ड स्ट्रक्चर होता है। It is two celled structure. How many nuclei are there in uredospore of Puccinia? Puccinia के यूरिडोस्पोर में कितने न्यूक्लियाई होते हैं? तो हर कोई जानता है इसमें कितने न्यूक्लियाई होते हैं दोस्तों, तो आप सभी लोग जानते हैं सर इसमें टू न्यूक्लियाई होते हैं। कितने होते हैं? टू न्यूक्लियाई होते हैं। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर है। बताने की कोशिश करिएगा, clear to all are not. उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर है कि कितने होते हैं, टू होते हैं। तो ये थे आपके एगरिकस का क्वेश्चन था और ये आपके पक्सीनिया ग्रामिनिस का क्वेश्चन था। उम्मीद करते हैं लगभग तीस क्वेश्चन थे जो आपके पक्सीनिया ग्रामिनिस से थे। दोस्तों आप में से जो लोग अपनी तैयारी बेहतरीन तरीके से कर चुके हैं, जिन लोगों ने अपने सिलेबस को कवर अप कर चुका है, कवर अप कर लिए हैं और वो सभी लोग अपना प्रैक्टिस सेशन करना चाहते हैं तो श्योर टेस्ट सीरीज बैच से जुड़कर लगभग बारह हजार दो सौ पचास प्रश्नों की श्रृंखला है, आप इसे जुड़कर इससे प्रैक्टिस सेशन बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं। हम लोग अगले टॉपिक पर मूव कर रहे हैं। ये हमारा अगला टॉपिक है जिसमें हम बात करने वाले हैं रैग वॉर्म के बारे में, जिसमें हम बात करने वाले हैं सैंड वॉर्म के बारे में, जिसमें हम बात करने वाले हैं आपसे नेरिस के बारे में, जिसमें हम आपसे बात करने वाले हैं नेरिस के बारे में। और ये बेहद इंपॉर्टेंट है नेरिस। नेरिस को हम लोग किस फाइलम में पढ़ते हैं? हम लोग नेरिस को एनिलिडा के फाइलम में पढ़ते हैं। नेरिस को हम सभी लोग एनिलिडा के फाइलम में पढ़ते हैं और एनिलिडा का ये इंपॉर्टेंट और आपके टीजीटी का और पीजीटी का एक इंपॉर्टेंट जीनस है जिससे एग्जामिनेशन में अक्सर प्रश्न पूछे जाते हैं। तो हमारा अगला टॉपिक है नेरिस से संबंधित प्रश्न। जब आपके सामने नेरिस का नाम आता है तो आपके सामने कुछ बातें क्लियर होकर आती हैं। जैसे पहली बात कि इसे रैग वॉर्म कहा जाता है। सर इसे क्या कहा जाता है? इसे रैग वॉर्म कहा जाता है। सर ये सैंड में रहता है, इसे सैंड वॉर्म कहा जाता है। सर जी इसे जो है क्लैम वॉर्म भी कहा जाता है। तो उम्मीद करते हैं ये सारे नाम से आप परिचित होंगे कि नेरिस को इन सभी नाम से जाना जाता है। एक सवाल उठता है, क्या आप सभी लोग नेरिस का क्लासिफिकेशन जानते हैं? तो उम्मीद करते हैं आप में से कॉपी पेन लेकर के सब लोग बैठे होंगे और क्लासिफिकेशन आप में से क्लास में सब लोगों ने नोट भी किया है। एक बार अपने क्लासिफिकेशन को कंफर्म करें। फाइलम एनिलिडा को बिलोंग करता है। किसको बिलोंग करता है? फाइलम एनिलिडा को बिलोंग करता है। और क्लास ये फाइलम एनिलिडा को बिलोंग करता है और क्लास किस क्लास को बिलोंग करता है, क्लास का आंसर आप सभी लोग करेंगे, इस किस क्लास का बिलोंग करता है। अगर हम नेरिस की बात करते हैं तो अगर हम एनिलिडा की बात करते हैं तो एनिलिडा में हम लोगों ने पढ़ा था कि एक पॉलीकीटा क्लास होता है, एक ओलिगोकीटा होता है, एक हीरुडिने, हीरुडेनिया होता है और एक एरेक्निलिडा होता है। चार क्लासेस के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था। आपसे पूछा गया है नेरिस किस क्लास को बिलोंग करता है। उम्मीद करते हैं आपका सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, Nereis belong to Polychaeta. Nereis जो है ये पॉलीकीटा को बिलोंग करता है। अच्छे, बहुत अच्छे। तो नेरिस की अगर क्लास की बात की जाए तो आप सभी लोग बताएंगे सर नेरिस जो है ये किस क्लास को बिलोंग करता है? ये बिलोंग करता है पॉलीकीटा को। नेरिस जो है ये पॉलीकीटा को बिलोंग करता है। आप में से कौन है जो हमें बताएगा कि नेरिस किस ऑर्डर को बिलोंग करता है? आप में से कौन है जो बताएगा कि नेरिस किस ऑर्डर को बिलोंग करता है? अगर कोई बताया तो समझ जाइए रियली गुड जी, रियली गुड। और हम ये भी जानते हैं, ये भी चाहते हैं कि आप बिल्कुल साइलेंट किलर बने रहें, साइलेंट किलर बने रहें। बस आपकी पूरी ताकत गुंजा कुमारी की तरह, निकिता द्विवेदी की तरह, अभिषेक गिरी की तरह, मतलब गुंजा कुमारी की तरह, अभिषेक गिरी की तरह, निकिता द्विवेदी की तरह, मनोज की तरह जी, और जो है साक्षी की तरह, इन लोगों की तरह आप भी साइलेंट किलर बने रहें, ना बताएं, लेकिन जब एग्जामिनेशन में बैठें तो फाइनल सिलेक्शन जरूर बताएं। एग्जामिनेशन में बैठे तो फाइनल सिलेक्शन जरूर बताएं। आपके फाइनल सिलेक्शन का बेसब्री से इंतजार है और उम्मीद करते हैं कि इस इंतजार की घड़ी अब पूरी होने वाली है जी। तो किसी के पास से जवाब आ रहा है कि सर जी अगर बात की जाए कि इसका ऑर्डर क्या होता है तो इसका ऑर्डर है फाइलोडोसिडा। क्या ऑर्डर है? फाइलोडोसिडा। याद रखिएगा ये ऑर्डर है फाइलोडोसिडा। अच्छी बात है, याद आना चाहिए फाइलोडोसिडा। अगर इसकी फैमिली के बारे में पूछा जाए तो इसकी फैमिली है नेरिडी। इसकी फैमिली कौन होती है? इसकी फैमिली है नेरिडी, नेरिडी जी। बैच के बच्चे ये सोच रहे होंगे सर आप क्लास में ऑर्डर नहीं बताए थे। हाँ नहीं बताया था, इसीलिए तो प्रैक्टिस सेशन में बता दिया। तो इसीलिए प्रैक्टिस सेशन क्लास पर डिपेंडेंट होता है कि जो आप क्लास में सीखे हैं अगर कुछ धोखे से छूटा है तो आप वो प्रैक्टिस सेशन में कवर कर लेते हैं। ऑर्डर फाइलोडोसिडा। और अगर जीनस पूछा जाए तो आप सभी लोग जानते हैं इसका जीनस है नेरिस, इसका जीनस है नेरिस। लेकिन अगर आपसे स्पेसीज पूछा जाए तो आप में से कितने लोग हैं जो बताएंगे नेरिस की कौन सी स्पीसीज हम लोग पढ़ते हैं अपने सिलेबस में? नेरिस की कौन सी स्पीसीज पढ़ते हैं जी? अपने सिलेबस में नेरिस की कौन सी स्पीसीज पढ़ते हैं?
एनिलिडा फाइलम है, हाँ। पॉलीकीटा क्लास है, हाँ। फाइलोडोसिडा ऑर्डर है, हाँ जी। सगुफी परवीन जी ने बताया है सर वायरेंस, पूजा कुमारी जी ने बताया है वायरेंस, नीलम जी ने बताया है वायरेंस, त्रिशा जी ने बताया है वायरेंस, लगभग काफी लोगों ने बताया है virens is the right answer. तो इसका सही आंसर हो जाएगा वायरेंस। कौन सी स्पीसीज पढ़ते हैं? वायरेंस। तो आइए दोस्तों चलते हैं, इससे प्रश्न देखते हैं। What function does the coelom duct perform in Nereis? Nereis में जो सीलोम डक्ट होती है, what function does coelom duct perform in Nereis? Nereis में सीलोम डक्ट जो है कौन सा फंक्शन परफॉर्म करती है? सीलोम डक्ट जो है ये रिप्रोडक्शन करती है सर, ये एक्सक्रीशन करती है। रिस्पॉन्सिबल फॉर एक्सक्रीशन, एक्सक्रीशन के लिए एंड रिप्रोडक्शन, ये एक्सक्रीशन के लिए और रिप्रोडक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। D is the right answer, इसका सही आंसर हो जाएगा D is the right answer. लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर होना चाहिए कि ये रिप्रोडक्टिव फंक्शन परफॉर्म करती है और ये परफॉर्म करती है आपसे एक्सक्रीटरी फंक्शन। तो रिप्रोडक्टिव और एक्सक्रीटरी दोनों फंक्शन कौन परफॉर्म करता है? दोनों फंक्शन आपका ये नेरिस का जो आपका सिलोम, सिलोमिक जो इसका सिलोम डक्ट है वो ये फंक्शन परफॉर्म करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 आपकी स्क्रीन पर। What is the origin of coelom duct in a Nereis? Nereis का सिलोम डक्ट, नेरिस में सिलोम डक्ट की ओरिजिन क्या है? What is the origin of coelom duct in Nereis? Nereis में सिलोम डक्ट की ओरिजिन क्या है? याद रखिएगा सिलोम डक्ट की ओरिजिन एक्टोडर्मल है। सिलोम डक्ट की ओरिजिन क्या है? आप बताएंगे सर सिलोम डक्ट की ओरिजिन एक्टोडर्मल है। Most most important. Coelom duct की ओरिजिन कैसी है? तो आप सभी का आंसर होना चाहिए सिलोम डक्ट की ओरिजिन एक्टोडर्मल है। कैसी है दोस्तों? एक्टोडर्मल है। Peristomium in Nereis is composed of, कह रहे हैं कि नेरिस का जो पेरिस्टोमियम होता है, मतलब सबसे ऊपर का portion, peristomium of Nereis is composed of, आप बताएंगे वन सेगमेंट, ये एक सेगमेंट से बना होता है, ये वन सेगमेंट का बना होता है। कितने का बना होता है? वन सेगमेंट का बना होता है। Peristomium is for one segment, ये वन सेगमेंट का बना होता है। हमने सोचा है कि जब एग्जाम की वैकेंसी, जब आपकी डेट अनाउंस होगी, तो डेट जब अनाउंस होगी तो आरएल कोटपाल, आरएल कोटपाल आरएल कोटपाल में जितना भी एमसीक्यूज दिया है, जितना भी एमसीक्यूज दिया है, चाहे वो 2000 हो चाहे वो 4000 हो, ये एक साथ एक दिन करेंगे जी। अभी आपसे इतनी मेहनत नहीं करवाते हैं, अभी ऑलरेडी ढेर सारी क्लासेस एंगेज हैं, अभी आपसे खूब सारी मेहनत नहीं करवाते हैं, आपसे खूब सारी मेहनत करवाने का मन है। मेरा दिल करता है कि सिंह और जितना नॉन कॉर्डेट में प्रश्न है, जितने कॉर्डेट में प्रश्न है, वो सारे प्रश्न आपके पास पहुंचा दें। और ये प्रश्न जब आपके पास पहुंचेंगे तो आप एक तरीके से बहुत ही बेहतर फील करेंगे। लेकिन अब किसी एग्जाम के पहले ये काम करना है आपके लिए। कल जी जी करवा लीजिए सर जी मेहनत। कितने लोग तैयार हैं कि अगर किसी दिन छह घंटे की क्लास हो जाए तो सभी लोग तैयार होंगे छह घंटे के लिए? बताने की कोशिश करिएगा, एक बार थंब अप करके बताइएगा, क्योंकि हमारा टारगेट 24 सेकंड बैच में नॉन कॉर्डेटा फिनिश होने वाला है। जब नॉन कॉर्डेट फिनिश होगा तो आप समझिए कि हम आपके साथ ये काम कर सकते हैं। और हम सोच रहे हैं कि मतलब जो है ईद में आपको ये गिफ्ट दे दें। क्या दे दें? ये गिफ्ट दे दें, ईद का गिफ्ट, रमजान का गिफ्ट नहीं, हम सोच रहे हैं ईद का गिफ्ट दे दें, होली का गिफ्ट नहीं। होली में दे सकते थे गिफ्ट, होली में आपको ये गिफ्ट दे सकते थे, लेकिन होली में ये गिफ्ट नहीं हो पाएगा, क्योंकि आपको पता है होली में रमजान है और रमजान में रोजा चलेगा, और जब रोजा चलेगा दोस्तों तो ये मुश्किल है कि हम आपके साथ छह घंटे इंगेज हो सके। लेकिन ईद के बाद ये पॉसिबल होगा, और जब ये पॉसिबल होगा तो ये काम आपके साथ किया जाएगा। जी उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग तैयार होंगे। क्लियर? हाँ, अनुरोध जायसवाल जी कह रहे हैं सर ईदी मिलेगी, बिल्कुल तैयार हैं सर जी, ओके। अगर तैयार हैं तो हो सकता है ये काम हम रमजान के पहले ही एक दिन ट्रायल ले लें। और आप जानते हैं मुझे ट्रायल लेना बहुत अच्छा लगता है। कल आपकी क्लास है एक बहुत अच्छी, कल आप लोगों की एक क्लास है सात बजे शाम को। कौन सी क्लास है भाई? कल शाम को सात बजे आपकी कौन सी क्लास है? कल आपकी डिमांड वाली क्लास है जी, आपकी डिमांड वाली डायमंड क्लास है। और उस क्लास में कोई एमसीक्यू एमसीक्यू नहीं खेलेंगे हम लोग। 480 लाइंस वाली क्लास है। कल आपकी 480 लाइंस की क्लास आप तक पहुंचने वाली है, दूसरी क्लास। और कल 480 क्लास में हम लोग बहुत कुछ सीखने वाले हैं। और टारगेट होगा टप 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 चलेगा, आप केवल कॉपी में नोट करेंगे। आप सभी लोग तैयार हैं और नोट करेंगे बेहतरीन तरीके से 480 लाइंस वाली क्लास को। एक कॉपी बना लिया है कि नहीं?
सभी लोगों ने 480 लाइंस वाली एक कॉपी बना लिया है जी, कॉपी बना लीजिएगा, क्योंकि ये 480 लाइंस हम तो आपके साथ जो काम कर रहे हैं, जो मेहनत कर रहे हैं, आप सभी लोग अपनी कॉपी को संभाल कर रखिएगा, कॉपी को संभाल कर रखिएगा। क्यों संभाल कर रखवा रहे हैं? इसलिए संभाल कर रखवा रहे हैं, 100% है भाई, सिलेक्शन तो होगा ही, आज नहीं तो कल, आज <clears throat> नहीं तो कल। आपके पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है, सिलेक्शन तो लेना ही है, या तो आज लेना है नहीं तो कल लेना है। आखिरी ख्वाहिश है कि सिलेक्शन होगा, और जब सिलेक्शन होगा तो आप 11th के टीचर, 12th के टीचर या 10th के टीचर जरूर बनेंगे। जब आप 10th, 11th, 12th के टीचर बनेंगे तो आपको जरूरी है कि आप बायोलॉजी अपनी इसी लेवल की पढ़ाएँ, जिससे 11th का बच्चा, 12th का बच्चा, 10th का बच्चा, उसके अंदर एक जुनून पैदा हो और वो आसानी से अपना नीट का एग्जाम क्लियर कर ले। जब अगर उसकी बायोलॉजी स्ट्रांग चलेगी ना, तो बायोलॉजी में आपका साथ में उस बच्चे का नाम भी बेहतरीन तरीके से रोशन होगा और आप उसे उसका फ्यूचर उसका फ्यूचर शेप करने में काफी मदद करेंगे। जी, उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग उसके फ्यूचर को बेहतरीन तरीके से शेप दे सकते हैं। और आप सभी लोग बाखूबी जानते हैं कि अच्छा टीचर भी आपको बनना है। Excretory organ of Nereis is, Nereis का एक्सक्रीटरी आर्गन होता है, बताने की कोशिश करिएगा, नेरिस का एक्सक्रीटरी आर्गन होता है, नेरिस का एक्सक्रीटरी आर्गन होता है nephridia, metanephridia, dorsal ciliated organ, coelom duct. कौन होता है? और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आना चाहिए कि इसका एक्सक्रीटरी आर्गन होता है। जी, एक्सक्रीटरी आर्गन कौन होता है? अगर आपसे पूछा जाए एनिलिडा का एक्सक्रीटरी आर्गन कौन होता है, तो आप सभी लोगों का सटीक आंसर चल रहा है नेफ्रीडिया होता है। Nephridia is the right answer. Coelom duct जो है ये रिप्रोडक्टिव आर्गन भी होता है एंड एक्सक्रीटरी आर्गन भी होता है। ये दोनों में रोल प्ले करता है, पार्टिसिपेशन दिखाता है। ये दोनों में रोल प्ले करता है और दोनों में पार्टिसिपेशन दिखाता है। दीप्ति कश्यप जी, किसी भी मतलब एडमिशन से संबंधित कोई बात, कोई चीज समझने के लिए आप अपने मोबाइल में एक नंबर सेव करके रखिए, eight seven five six seven zero three five double eight. Deepti ji की तरह जितने और लोग हैं, सभी लोग जो लोग बैच से जुड़ना भी चाहते हैं वो लोग भी, और जो लोग बैच से जुड़ना नहीं चाहते वो लोग भी, जो लोग मतलब सब लोग के पास ये आपके पास नंबर होना चाहिए, आप इसमें बायो जंक्शन के नाम से ये नंबर को सेव कर लीजिए। आप अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से करिए। कहीं भी कोई दिक्कत होती है तो आप इस नंबर पे व्हाट्सएप कर दीजिए कि सर मुझे इस टॉपिक में ये परेशानी है, ये टॉपिक नहीं समझ आया, आपको इस नंबर के माध्यम से ये समाधान मिलेगा। और आप अगर बैच से जुड़ना चाहते हैं तो आप इस नंबर पे व्हाट्सएप करें ज्वाइन मी बायोलॉजी। जैसे ही आप लिखेंगे ज्वाइन मी बायोलॉजी, आपके पास डिटेल पहुंचेगी, सारे बैच की इंफॉर्मेशन मिलेगी और फिर आप अपने एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा करेंगे। Sexually mature worm is called, sexually mature worm को कहते हैं नेरिस, हेट्रोनेरिस, बोथ या नन। तो आप बताएंगे सर सेक्सुअली मैच्योर वॉर्म को हम लोग हेट्रोनेरिस के नाम से जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? हेट्रोनेरिस के नाम से जानते हैं। सेक्सुअली मैच्योर वॉर्म को हेट्रोनेरिस के नाम से जानते हैं। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट। और हेट्रोनेरिस की जब बात आती है तो आपको याद आता है इसमें दो प्रोसेस आते हैं, एक को आटोकी कहते हैं, एक को एपिटोकी कहते हैं। आपको याद होगा एपिटोकी और एटोकी। आठ, आठ एटोकी मतलब होता है this is the asexual part, ये आसेक्सुअल पार्ट होता है, मतलब नॉन रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है, ये नॉन रिप्रोडक्टिव पार्ट होता है। और ये जो एपिटोकी मतलब होता है ये सेक्सुअल पार्ट होता है, ये सेक्सुअल पार्ट होता है। हेट्रोनेरिस के बारे में कहा जाता है कि ये जो हेट्रोनेरिस है, ये हेट्रोनेरिस जो है ईटोकी प्लस एपीटोकी से मिलकर बना है। ये एटोकी और एपीटोकी से मिलकर के हेट्रोनेरिस का फॉर्मेशन होता है। और हेट्रोनेरिस जो है ये सेक्सुअली मैच्योर वॉर्म है। हेट्रोनेरिस जो है ये सेक्सुअली मैच्योर वॉर्म है। एटोकी और एपीटोकी का कॉन्सेप्ट भी इसी से संबंधित है। आप सभी लोगों को बाखूबी याद रखना है। Most most important, worm having epitoky and atoky region आ गया ना। Worm having epitoky and atoky regions is called, ऐसे वॉर्म जिसमें एपिटोकी और एटोकी रीजन प्रेजेंट होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? आप सभी का आंसर आएगा they are called sexually mature Nereis, they are called Heteronereis. आप सभी लोग आंसर करेंगे sir they are called Heteronereis. इन्हें हम लोग हेट्रोनेरिस के नाम से जानते हैं और उम्मीद करते हैं लगभग आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, this is called Heteronereis. जी कुछ लोग कह रहे हैं सर ये सेक्सुअली मैच्योर नेरिस क्या क्यों नहीं होगा? तो आप बताइएगा जब हेट्रोनेरिस, जब दादाजी का नाम दिया है तब क्या टेंशन।
Fertilium is secreted by, fertilium को सिक्रीट करता है। Fertilium it a substance, fertilium a substance secreted by, fertilium कौन सिक्रीट करता है? याद रखिएगा फर्टिलियम सिक्रीट करता है फीमेल हेट्रोनेरिस। बिल्कुल न्यू क्वेश्चन ना, बिल्कुल न्यू क्वेश्चन जी, बिल्कुल न्यू क्वेश्चन, बिल्कुल नया क्वेश्चन है। ये कौन सिक्रीट करता है? ये सिक्रीट करता है आपका female Heteronereis. Fertilium is secreted by female Heteronereis. Female Heteronereis जो है ये फर्टिलियम का सिक्रीशन करता है और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। Female Heteronereis, done to all. Next question पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन एट आपकी स्क्रीन पर। Nereis is commonly called, Nereis को कहा जाता है ragworm, clamworm, sandworm, all of them. आप सभी का आंसर आएगा they are called all of them. They are called all of them. इन्हें रैग वॉर्म कहते हैं, इन्हें क्लैम वॉर्म कहते हैं और इन्हें सैंड वॉर्म के नाम से भी जानते हैं। दे आर कॉल्ड सभी। Locomotory organ in Nereis is, Nereis का लोकोमोटरी आर्गन होता है parapodia, podia, setae, all the above. आप बताएंगे सर सीटी पैरापोडिया तो होता है, लेकिन पैरापोडिया कहां से आया? पैरापोडिया इसका लोकोमोटरी आर्गन होता है पैरापोडिया, इसका लोकोमोटरी आर्गन होता है पैरापोडिया। और उम्मीद करता हूं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, parapodia is the right answer. अरे भाई केचुआ का होता है सीटी, अर्थवार्म का होता है सीटी, ध्यान रखिएगा, याद रखिएगा, इसका हो जाएगा parapodia is the right answer. Who made the study about locomotion of Nereis? बिल्कुल नया क्वेश्चन। नेरिस में लोकोमोशन को किसने स्टडी किया था? नेरिस में who made the study about locomotion of Nereis, आप बताएंगे ग्रे नामक साइंटिस्ट ने स्टडी किया था। किसने स्टडी किया था? ग्रे नामक साइंटिस्ट ने स्टडी किया था। और उम्मीद करते हैं सभी लोग इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिएगा कि locomotion of Nereis was studied by Gray. जी किसने? तो आप बताएंगे ग्रे नामक साइंटिस्ट ने इसको अध्ययन किया था। Respiration in Nereis performs by, भैया नेरिस में रिस्पायरेशन किसके द्वारा होता है? और उम्मीद करता हूं लगभग आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। नेरिस में रिस्पायरेशन किसके द्वारा होता है? जी ये बफरिंग की शिकायत बहुत दिनों से चल रही है अंकिता जी, क्या किया जा सकता है? जी पिछले आठ, छह से आठ महीने हो गए, जो क्लास में हमेशा बफरिंग होती है, जिसकी वजह से क्लास काफी डिस्टर्ब चलती है, लेकिन अब वो क्लास को रोक भी नहीं सकते क्योंकि आप बाद में इसे पूरा कर लेते हैं। जी, तो आपसे पूछा जाए तो आप सभी का जवाब आएगा respiration in Nereis perform by body surface. सभी का आंसर आ रहा होगा body surface is the right answer. सभी का आंसर आ रहा होगा body surface is the right answer. Ji Vandana ji, Manoj ji, Mamta Singh ji, Kavita, Kavita Bhatt ji, done, सही है। उषा जी, प्रियांशु जी, जी मंजू कुमारी जी, मॉर्निंग में मेरे में बफरिंग थी, मॉर्निंग में थी जी। चेतराम सिंह जी कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि अच्छे होंगे। बॉडी सरफेस उम्मीद करते हैं सभी लोगों को clear. The main excretory product in Nereis is, Nereis का मेन एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट क्या होता है? नेरिस कहां रहता है? वाटर में। इसका एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट क्या होता होगा? Ammonia. Ammonia is the right answer. Ammonia is the right answer. और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा। The chemoreceptor organs in Nereis is, Nereis में कौन सा कीमोरिसेप्टर आर्गन्स है? उम्मीद करता हूं कि लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। Chemoreceptor organs in Nereis is, Nereis में कीमोरिसेप्टर आर्गन्स कौन सा होता है? नेरिस में कीमोरिसेप्टर आर्गन्स कौन सा होता है? विनय मैनी जी बहुत अच्छी, वंदना जी, संगीता जी, सौरभ मौर्य जी गड़बड़, मनोज कुमार जी बहुत अच्छे जी। कौन होता है? कॉपी पलट के देखिएगा, मोटा मोटा लिखवाया है कि nuchal organ is olfactory and chemoreceptor की तरह यूज होता है। सुधर जाइए। Chemoreceptor organ in Nereis, Nereis का कीमोरिसेप्टर आर्गन क्या होता है? तो आप बताएंगे होता है नूचल आर्गन। पता है अगर आपका एग्जाम ऐसे लगा होता, पता होता कि आपका एग्जाम 4 मई को है, तो अभी इस क्वेश्चन के लिए आपको क्या-क्या सुनाते हैं हम कि आप सोच भी नहीं सकते हैं। जी आजकल हमने आपको बोलना बंद कर दिया है, गंदे सड़े बदमाश, I will kill you. क्यों? क्योंकि कोई एग्जाम की डेट नहीं है। अगर हम ज्यादा तानाशाही दिखाएंगे तो आप लोग को बुरा लग सकता है, लेकिन जब एग्जाम की डेट रहेगी तब मजा आएगी, तब आपकी एक एक गलती पर न जाने क्या-क्या मिलेगा। हाँ, स्नेक छोड़ने वाला बंद कर दिए हैं जी। <laughs> अभी नहीं बोलते इसलिए कि एग्जाम आए तब मजा आए। एग्जाम आए तो आपको आवाजें गूंजेंगी, मेरी, मेरी आवाजें आप तक गूंजेंगी और क्लास के माध्यम से हम सभी लोग खूब सारा प्रैक्टिस करेंगे।
जी आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। Next question, the name of larva of Nereis is. Nereis का लार्वा कौन सा होता है? ट्रोकोफोर होता है। कौन होता है? बच्चा बच्चा जानता है, ट्रोकोफोर होता है। और उम्मीद करते हैं सभी लोगों को क्लियर, ट्रोकोफोर होता है। नेरिस इज, नेरिस होता है herbivorous, carnivorous, omnivorous, parasite. Nereis कीड़े मकोड़े खाता है ना, नेरिस कीड़े मकोड़े खाता है और ये कार्निवोरस होता है। इसने वादा किया है भगवान से कि हम कार्निवोरस हैं और कार्निवोरस बने रहेंगे। इसका सही आंसर है कार्निवोरस। उम्मीद करते हैं नेरिस का गेम ओवर। दोस्तों आप में से जो लोग अभी तक कंफ्यूज थे बैच से कैसे जुड़ें, वो सभी लोग बैच से जुड़ने के लिए eight seven five six seven zero three five double eight पर ज्वाइन बायोलॉजी लिखकर भेजें और अपने एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा करें। बैच से जो हमारा बैच है वो बैच हमारा टारगेट 24, टारगेट 24 सेकेंड बैच है। ये टारगेट 24 सेकेंड बैच इसे अभी हमने शुरू किया है और इस बैच में मॉर्निंग में साढ़े दस बजे क्लास होती है और इसमें हम लोअर बॉटनी का सेक्शन पढ़ा रहे हैं। लोअर बॉटनी में फंजाई फिनिश होने वाला, अब ब्रायोफाइटा शुरू होगा। ब्रायोफाइटा का टॉपिक शुरू होगा, मतलब आपका फंजाई टॉपिक छूटा है। आप सभी लोग फंजाई को क्लास से कंप्लीट करेंगे, ब्रायोफाइट से कंटिन्यू करेंगे। मंडे से ब्रायोफाइट चलेगा। इवनिंग की क्लास 6:15 पर होती है और इस क्लास में हम सभी लोग आर्थ्रोपोडा शुरू किए हैं और आर्थ्रोपोडा में हमने जनरल कैरेक्टर्स और क्लासिफिकेशन पढ़ाया है। अगले दिन से हम सभी लोग जीनस पढ़ेंगे और शुरू करेंगे हम लोग पढ़ना कॉकरोच के बारे में। तो आप सभी लोग जो लोग मतलब आज और कल में एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा करेंगे वो सभी लोग टारगेट 24 सेकंड बैच से जुड़ेंगे और जुड़ने के बाद अपनी आर्थ्रोपोडा से और जो है ब्रायोफाइटा से क्लास को कंटिन्यू करेंगे। जो पीछे छूटा हुआ टॉपिक है उसको कवर करेंगे एक एक दो दो क्लास करके डेली। अब हमारी बारी आ रही है लीच के बारे में। जैसे ही लीच के बारे में नाम आता है सबसे पहले लीच को याद किया जाता है और लीच को जब याद किया जाता है तो लीच के डायग्राम को देखा जाता है और लीच जब आप लोग सोचते हैं तो आपकी बायोलॉजी आर एल कोटपाल कहती है लीच को सोचिए हीरूडिनेरिया। ये कौन है? ये हीरूडिनेरिया है। कौन है ये? ये हीरूडिनेरिया है। इसे हीरूडिनेरिया ग्रेनुलोसा जिसे हम लोग पढ़ते हैं वो हेरिडुनेरिया ग्रेनुलोसा है। सबसे पहले हम बात करते हैं इसके क्लासिफिकेशन की। सबसे पहले बात करते हैं इसके क्लासिफिकेशन की। उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों को इसका क्लासिफिकेशन बेहतरीन तरीके से याद होगा। फाइलम एनिलिडा आप सभी लोग जानते हैं, क्लास, क्लास आप बताएंगे हिरुडीनिया, हिरुडीनिया, इसकी क्लास कौन सी है? हिरुडीनिया क्लास को बिलोंग करता है। ऑर्डर क्या है आप बताएंगे सर? नैथोबडेलिया। इसका ऑर्डर बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, नैथोबडेलिया, नैथोबडेलिया इसका ऑर्डर है, नैथोबडेलिया इंपॉर्टेंट है, जी से स्पेलिंग शुरू होती है। इसकी फैमिली है हिरुडिनी। इसकी फैमिली कौन सी है? इसकी फैमिली है हिरुडिनी। इसकी फैमिली कौन सी है? हिरुडिनी फैमिली है। कौन सी फैमिली है? हिरुडिनी है। जीनस कौन सा है? हिरुडिनेरिया। इसका जीनस कौन सा है? हिरुडिनेरिया जीनस है। कौन सा है? हिरुडिनेरिया। और इसकी स्पेसीज कौन सी है? याद रखिएगा, इसकी स्पेसीज है ग्रेनुलोसा। तो जो लोग नोट किए हैं वो अपनी कॉपी में नोट रहने दें, जो लोग न-, नोट नहीं किए थे वो लोग नोट कर लें। ये इसका क्लासिफिकेशन है और उम्मीद करते हैं ये क्लासिफिकेशन आप सभी लोगों को याद होगा। पहला प्रश्न है, saliva of leech contain an anticoagulant. Saliva of leech के पास एक एंटीकोगुलेंट होता है जो ब्लड सकिंग के समय, और ये लीच है जो प्लेबेटोमी शो करता है। क्या? प्लेबोटोमी, प्लेबोटोमी शो करता है। प्लेबोटोमी क्या होता है? सकिंग ऑफ इंप्योर ब्लड। ये इंप्योर ब्लड को सक करता है, सकिंग ऑफ इंप्योर ब्लड, ये इंप्योर ब्लड को सक करता है, इसे बोलते हैं प्लेबोटोमी। इसके इस नेचर के कारण इसको सैंग्विवोरस बोला जाता है। इसका सही आंसर होगा एंटीकोगुलेंट कौन होता है? ब्लड को सक करते समय ब्लड का थक्का ना जम जाए इसलिए इसके, इसमें एंटीकोगुलेंट पाया जाता है जो ब्लड के थक्का जमने को रोकता है। एंटीकोगुलेंट पाया जाता है जो ब्लड के थक्का बनने को रोकता है। किसको रोकता है? जो ब्लड के थक्का बनने को रोकता है। और उम्मीद करते हैं लगभग यहां तक की बातें आप सभी लोगों की clear. Next question, question number 2 आपकी स्क्रीन पर। Common cattle leech belongs to the genus. जो कह रहे हैं कॉमन कैटल लीच, लीच है, common cattle leech belongs to the genus, किस जीनस को बिलोंग करता है? आप बताएंगे sir common cattle leech Megascolex को नहीं, नियंथस को नहीं, अरेनिकोला को नहीं। इसका सही आंसर है हिरुडो को बिलोंग करता है। किस जीनस को बिलोंग करता है? हिरिडो जीनस को बिलोंग करता है। और आशा करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा सर ये हिरुडो जीनस को बिलोंग करता है। The saliva of leech has an anticoagulant, फिर से ये रिपीट हो गया, it is not good. The saliva of leech has an anticoagulant called hirudin. इसे हम लोग क्या कहते हैं? इसे हम लोग हिरुडिन के नाम से जानते हैं।
इसे हम लोग हीरूडिन के नाम से जानते हैं और आशा करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा। How many chambers are found in the crop of leech? Leech के क्रॉप में कितने चैम्बर्स पाए जाते हैं? How many chambers are found, कितने चैम्बर्स पाए जाते हैं in the crop of leech? आप बताएंगे सर 9 से लेकर 18 सेगमेंट तक ये पाए जाते हैं। 9 से लेकर 18 सेगमेंट तक पाए जाते हैं। अगर इनकी काउंटिंग करते हैं तो हम लोग 10 आता है, तो इसका सही आंसर सबका लग रहा होगा 10। कितना होता है? 10 होता है। सबका सही आंसर लग रहा होगा सर जी ये 9 से 18 के बीच में होते हैं और ये कितने होते हैं? ये 10 होते हैं। कितने होते हैं दोस्तों? ये 10 होते हैं। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर है this is 10। Leech is a blood sucking animals nutritionally, therefore leech is. करें कि लीच जो है ब्लड सकिंग एनिमल्स है, नेचुरली ये होता है। नेचुरली ये क्या होता है तो आप बताएंगे नेचुरली ये सैंग्विवोरस होता है। क्या होता है दोस्तों? नेचुरली ये सैंग्विवोरस होता है। नेचुरली इसे हम लोग सैंग्विवोरस कहते हैं। नेचुरली ये क्या होता है? नेचुरली ये सैंग्विवोरस होता है। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर है। हाँ भाई, क्रॉप जो है ये एलिमेंट्री कैनाल का पार्ट है जी। Next question, 6 number question आपकी स्क्रीन पर। In which segments do you found the ovisac in leech? किस सेगमेंट में ओविसैक आप पाएंगे? ओविसैक किस सेगमेंट में मिलता है लीच के? तो सभी का आंसर आ रहा होगा सर 11th segment में मिलता है। ओविसैक किस सेगमेंट में मिलता है? तो सभी का आंसर आएगा कि सर जी ये मिलता है आपके, मिलता है most most important. Which segment possess nephridia in Hirudinaria? Hirudinaria में नेफ्रीडिया होते हैं, कितने होते हैं? 17 पेयर्स होते हैं। कितने होते हैं? 17 पेयर्स होते हैं। कहां से कहां तक होते हैं? 6 से 22वें खंड तक होते हैं। 6 टू 22। नेफ्रीडिया कितने होते हैं आपको याद होना चाहिए, नेफ्रीडिया सेवन, 17 पेयर्स होते हैं। किस से किस खंड के बीच में होते हैं? 6 से 22 खंड के बीच में होते हैं। वैसे आपसे पूछा जाए तो आप बताएंगे लीच की बॉडी जो होती है वो 33 सेगमेंट्स में डिविजिबल होती है। ये 33 सेगमेंट में बटी होती है और याद रखेंगे 6 से लेकर 22वें सेगमेंट तक नेफ्रीडियोपोर पाए जाते हैं और ये 17 जोड़ी होते हैं। कितने होते हैं? ये 17 पेयर्स होते हैं। और आशा करते हैं सभी लोगों को ये बात याद होगी जी।
Next question, 8 number question आपकी स्क्रीन पर। Female genital opening of Hirudinaria is present. तो सभी को याद है फीमेल जेनाइटल ओपनिंग हिरुडिनेरिया में प्रेजेंट होता है, किसमें? 11th segment में। किसमें? 11th segment. दो जगह ऑप्शन दिया है, 11th segment में कहां प्रेजेंट होता है? 11th segment में प्रेजेंट होता है और 11th segment आपके पास दो जगह आंसर में दिया है, तो आप सभी का करेक्ट आंसर आएगा second annuli of 11th segment. 11th segment के सेकंड एन्यूली में प्रेजेंट होता है। D is the right answer. Annuli का कॉन्सेप्ट हमने आपको सिखाया था, फर्स्ट एन्यूली क्या होता है, सेकंड एन्यूली क्या होता है, थर्ड एन्यूली क्या होता है, ये सारे कॉन्सेप्ट हम सभी लोगों ने सीखा था। इसका सही आंसर होगा कि ये 11th segment में होता है, सेकंड एन्यूली के होता है। किसके? सेकंड एन्यूली के होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 9 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। The posterior sucker of Hirudinaria is formed by the union of, करें कि जो हिरुडिनेरिया है, जैसे this is the Hirudinaria, Hirudinaria का एंटीरियर सकर होता है और पोस्टीरियर सकर होता है। आपको बताया था जो पोस्टीरियर सकर होता है उसमें कितने सेगमेंट होते हैं? 2, 3, 4, 5, 6, 7। कितने सेगमेंट होते हैं? 7। पोस्टीरियर सकर में कितने सेगमेंट होते हैं? 1 सेगमेंट महागलत, 2 सेगमेंट महागलत, 33 सेगमेंट महागलत, 25 सेगमेंट महागलत। आंसर will be 7 segments. इसका आंसर कितना होगा? पोस्टीरियर सकर में कितने सेगमेंट्स होते हैं? आपका आंसर आएगा सर पोस्टीरियर सकर में 7 सेगमेंट होते हैं। कितने होते हैं? 7 सेगमेंट होते हैं। जी वंदना जी बिल्कुल सही है। कितने होते हैं? 7 सेगमेंट होते हैं। 27, 28, 29, 30, 31, 32। जी बहुत अच्छे, very good, 7 segment. Next question, 10 number question, session का last question. The number of segments in Hirudinaria is, Hirudinaria में कितने सेगमेंट होते हैं? आप सभी का आंसर आएगा 33 सेगमेंट होते हैं। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी का करेक्ट आंसर आया होगा, 33 सेगमेंट होते हैं। दोस्तों आप में से जो लोग नए बैच से जुड़ना चाहते हैं वो सभी लोग बैच से जुड़ने के लिए इस नंबर पे व्हाट्सएप करें, ज्वाइन बायोलॉजी लिखकर भेजें। और आप में से जो लोग श्योर टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहते हैं, श्योर टेस्ट सीरीज से जुड़ने के लिए इस नंबर पे व्हाट्सएप करें और श्योर टेस्ट सीरीज लिखकर भेजें। जो लोग आप में से एनसीईआरटी बैच से जुड़ना चाहते हैं वो लोग एनसीईआरटी बैच से जुड़ने के लिए इसी नंबर पर व्हाट्सएप करें, eight seven five six seven zero three five double eight पर ज्वाइन एनसीईआरटी बायो लिखकर भेजें। और जो लोग जीएस बैच से जुड़ना चाहते हैं, जीएस बैच में आप देखिएगा जीएस बैच के थंबनेल पर एक नंबर लिखा है जिसमें two forty four, two double, two four four और टू डबल एट लास्ट में है। आप इस नंबर पे व्हाट्सएप करें और अपने जीएस बैच से जुड़ें। आप में से जो लोग इंटरेस्टेड हैं और सीएसआईआर की क्लास से जुड़ना चाहते हैं वो सभी लोग सीएसआईआर की क्लास से जुड़ने के लिए इसी नंबर पर व्हाट्सएप करें। मंडे से उसमें नेक्स्ट यूनिट शुरू हो रहा है। मंडे से यूनिट सिक्स को हम शुरू कर रहे हैं। मंडे से यूनिट सिक्स आपका शुरू हो रहा है और इस यूनिट में हम सभी लोग पढ़ने वाले हैं प्लांट सिस्टम के बारे में, प्लांट सिस्टम के बारे में पढ़ने वाले हैं। और आप सभी लोग जो भी इंटरेस्टेड हैं सीएसआईआर नेट से, जो जून में एग्जाम देना चाहते हैं, वो सभी लोग इस बैच से जुड़ने के लिए eight seven five six seven zero three five double eight पर ज्वाइन सीएसआईआर बायो लिखकर भेजें और अपने एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा करें, जिससे कि यूनिट सिक्स में आप पार्टिसिपेट कर सकें। दो यूनिट फिनिश हो गई हैं, दो यूनिट के बाद तीसरी यूनिट पर हम मंडे से काम करने वाले हैं और इस तरीके से हम सभी लोग प्रिपेयर होंगे कि अपने एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इस बार सीएसआईआर नेट जेआरएफ को क्रैक करना है। तो आज के लिए इतना, मिलते हैं कल सात बजे। कल कितने बजे? कल सात बजे 480 लाइंस की क्लास में, 480 लाइंस की क्लास में। Thank you to all of you, good night, शुभ रात्रि, जय हिंद।